धौलपुर से इस वक्त की बड़ी कबर है और बड़ी कबर क्या है जरादे के बारी विधासमा शेत्र में बूत कैप्चरिंग का प्रियास किया गया है अती समिधन शेली लेला का है मौके पर जमकर फाइरिंग हुई है और पत्रा हुआ है से सूचना है मदान के जोटे में लगे कर्मियों से मारपीट की गई है इस दोरान एक बाली का कम भी रूप से धायल हो गई है कलेक्टर अनिल अगरवाल और एस्पी मनोज कुमार मौके पर पहुंचे है और ये एक अलग तरीके के अगर रही है बिजंदर बाड़ी का पूरा चुनावी त्याज इसी तरह करा है जस्वंद गूजर यहां बीएस्पी से उमीदवार है और बीजेपी से गिराज मलिंगा है और दोनों पुराने आपस में प्रतिदंदी है दोनों के बीच में इस तरह की गट्रा है मोटे तोर पर मैंने बाड़ी को लेकर लोटिस किया यह आती सम्वेदर शील चुनावी छेतर है और आपको ध्यान ही होगा एक बड़ा बेल्ट दस्यू बेल्ट का आ जाता है जो चंबल से सटा हुआ है जहां पर एक जमाने में तो डकेत कहते थे नापको यह इधर से आते थे चंबल से तो बाड़ी अपने आप में गोली बाड़ी और इस तरही घटनाए है हर चुनाव में होते हैं लेकिन जवाल यह कि बूत कैप्चिरिंग की जा रही है पाइरिंग की जा रही है पत्राओ की जा रहे है अगर यहां इतनी ज़्यादा घटनाए होती आई है और यहां में मान कर चल रहा हूँ पिछले चुनाव के मुकाबले सुरक्षा मजबूत की गई होगी फिर भी बंदू के पहुंच रही है लेकिन यहां बंदू के है यहां बंदू के है लोगों के पास हमानकर चल रहे है यही वो लोगोंगे जिनों ने पत्राव फैलाने के कोशिश की होगी जिनों ने शांती भंग करने के कोशिश की होगी जिनों ने पत्राव किया होगा जिनों ने फाइरिंग की होगी जिनोंने बूट कैप्चरिंग करने की कोशिश की होगी जरा सोचिए चुनाओं में आप धन और बल दोनों का इस्तमाल होते देखते हैं और ये उसकी तस्वीर है जब धन से काम नहीं हुआ तो बल के सरी है और जब बल भी काम नहीं किया तो बूट कैप्चरिंग के सरी है बूट कैप्चरिंग का मतलब होता है कि उस बूट पर जितने वोटर्स को वोट डालने है उनके वोट एक्स वाई जड कोई डालता है और एक वैक्ति को डाल देता है कि बूट के पेटा हुआ रिटर्निक अदिकारी है मुझे सूचना मिली आपर बाहर के गामों से आखर के दीमरी निरारा बटेश और अन्य गामों के गुज़रों ने आकर रहे कि लिगर के कोषिश की तो मैं वाँ से स्थिदा आया तो गाड़ी तोड़ दी मेरा और विनोद जुड़ गया है विनोद जड़ा बताइए कौनसे बोथ की घटना है यह बोथ कौनसे इलाके में आते हैं किनों ने बूद कैप्चुरिंग करने के कोशिश की और पॉलिस ने कितनों को अभी तक हिरासत में लिया ञुद करे तो जिस परने की बात ऑद ओलपुर के अंदर जो चारीरीगरांसतवा पोल ने घटना हैना करया करह थे जो पहले पत्राव किया एक भी तो वही प्रियात किया तो उनके गारी को फोड़े किया और इसके अलावा उन पर ही पत्राव किया जिसमें वह वही घयल हुए वही तो अजिए पुल्स मनोच कुमार किया भाई पारी पुल्स जाथता मोगे पर मौत कहिनाथ है फिलाल अब दर्ब्रों के लिए पर इ पारिंग भी हुई है फिलाल इस तो पूरा जो गाहों है खुले के पड़ा इस समने च्रामने हो तब भी रुआ है जी अजब इनों यह पारिंग किसके तरफ से की गई है लेकिन फिलाल अभी पुलिस से कोई इंडिगेट नहीं किया कौन लोग ते क्या लोग ते हाँ यह बा पूरे मामले में पूरे बूस बद्दान केंद्र है वहां फुलिस का बल्भी तैनाथ था लेकिन जिस परका से यह अठामनों थी बूस नहीं था इसको लेकर बेग पासी नहीं की जा रही थी लेकिन इस पासी गटना कि तरंद बादी दिले के दोनों बले अधिकारियों न लोगों से पूस पूस आज कर रही है जी अचा विनोद ये भी बताईए जरा कि बूद कैप्चरिंग के कोशिश की गई है बूद कैप्चर कर दिया गया है वो डाल दिये गए गए गधनीमत इस पूरे गटना करम में अभी तक जो गनीमत की बात आ रही है गनीमत की बात बूद कैप्चरिंग के बात ठाने नहीं आई हाला कि जो एक पी और क्लेक्टर मौके पर मौद यहां लगातर अभी मद्दान जारी है जी बिलकोल विनोद शुक्रे हमारे साथ जोड़ने के लिए कौल लोग थे अब यह नहीं पता है पूजर थे यह नहीं पता है उंपर कौन हो हम लोग मेरा नहीं दीजन गए ड्राइवर ही यह कैमरा में दीजिए